Target with Alok के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी रैंकर्स एसआई बैच के बंधुओं का हार्दिक अभिनंदन है। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप लोगों को मैं अलंकार पर बात कर रहा हूं और इसमें मैंने आपको श्लेष अलंकार तक बताया है। आज हम अगले अलंकार की तरफ बढ़ते हैं और वह होता है एक बड़ा ही महत्वपूर्ण अलंकार है, उसके बारे में हम बात करते हैं और वह होता है, वो अलंकार है वक्र, वक्रोक्ति अलंकार। वक्रोक्ति अलंकार, ठीक है, यह आपके वक्रोक्ति अलंकार होते हैं। यहां पर देखिए वक्रोक्ति है, यानी इसको अगर हम विग्रहित करते हैं तो आपको क्या होगा, वक्र होगा और धन क्या, उक्ति होगा। यानी ये कौन सी संधि होगी, गुण स्वर संधि होगी। अ और उ मिलकर के ओ का निर्माण करती है, इसलिए यह गुण स्वर संधि होगा। अगर वक्रोक्ति में पूछा जाए कौन सी संधि है तो आप कौन सी संधि बताएंगे, वक्रोक्ति संधि, यानी गुण स्वर संधि बताएंगे। वक्र का अर्थ क्या होता है, वक्र मतलब होता है जो सीधा न हो। तो जो सीधा नहीं है वो क्या है, टेढ़ा है। यानी जो सीधा नहीं है वह टेढ़ा है, तो यानी टेढ़ा हो जाएगा। इसको टेढ़ा मेढ़ा बोल सकते हैं, टेढ़ा कह सकते हैं। जैसे आप ऐसे क्या करते हैं, ये सीधा नहीं है, और सीधा ऐसे खींचते हैं तो इसको क्या कहते हैं, ऋजु कहते हैं। ऋजु मतलब सीधा और वक्र मतलब टेढ़ा। तो वक्र का विलोम क्या होता है, ऋजु होता है, या ऋजु का विलोम वक्र होता है। विलोम कैसे होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, आदि बात आदि के संदर्भ में हम बात करेंगे जब विलोम पर हम आएंगे तब। यहां पर देखिए वक्र, टेढ़ा, उक्ति मतलब क्या होता है, वचन। उक्ति का अर्थ वचन कह लीजिए, या आप कह सकते हैं कथन कह सकते हैं, वचन या कथन, यानी टेढ़ा कथन या टेढ़ा वचन। तो टेढ़ा कथन या टेढ़ा वचन क्या है, इसको आपको देखना है। ऐसा नहीं है कि टेढ़ा कोई कथन होगा, टेढ़ा कोई वचन होगा कि इस प्रकार से वचन को हम व्यक्तिकरण कर सकें, भाई यह व्यक्त करते हैं टेढ़ा कथन है या टेढ़ा मैं बोल रहा हूं, ऐसा नहीं है। लेकिन काव्य में इसको आप टेढ़े कथन को आपको लिखा जा सकता है या बताया जा सकता है। तो इसमें होता क्या है, वक्रोक्ति में एक वक्ता होता है और एक श्रोता होता है। क्या होता है? वक्ता होता है और श्रोता होता है। तो यहां पर जो वक्ता होता है और जो श्रोता होता है, ठीक है, वक्ता जिस अर्थ में कहता है, जिस रूप में यह कहे, श्रोता उसको उस रूप में नहीं लेता है। ठीक, क्यों नहीं लेता है? जान करके नहीं लेता है, यानी यहां नहीं है, जान करके नहीं लेता है। ऐसा नहीं है कि वह अनजाने में ऐसा करता है, ऐसा नहीं है। वक्ता अगर मान लीजिए आप कुछ कहते हैं, श्रोता उसको उस अर्थ में न लेकर उसका कोई अन्य अर्थ लेता है, दूसरा अर्थ लेता है, तो दूसरा अर्थ जान के लेगा, अनजाने में नहीं ले रहा, ले रहा है। तो परिभाषा क्या निर्माण करेंगे आप? जब वक्ता द्वारा जिस अर्थ में या जिस रूप में कहा जाए, श्रोता उसको उस अर्थ में न लेकर कोई अन्य अर्थ लगा लेता है या प्रस्तुत कर देता है, तो वहां पर वक्रोक्ति अलंकार हो जाता है। यानी वक्र का उक्ति का, यानी वक्र हो गया, उक्ति यानी वचन का टेढ़ा अर्थ लगा लिया या दूसरा अर्थ लगा दिया, तो वहां पर वक्रोक्ति अलंकार हो जाता है। आइए एक उदाहरण के द्वारा हम आपको आसान उदाहरण के द्वारा आसान शब्दों में समझाते हैं, तो संभवतः आपको समझ में बातें आ जाए। तो व्याख्या करने में, उदाहरणों की व्याख्या करने में थोड़ी आसानी हो जाती है। देखिए, एक मैं आपको कहानी बताता हूं, एक छोटा सा उदाहरण आपको बताता हूं जो समझ में आ जाएगा, या एक कहिए कहानी है कह लीजिए उसको। एक बस जो है भरी हुई जा रही थी, लड़कियों से भरी हुई बस जा रही थी। एक लड़का हाथ देता है और लड़का जो है जब हाथ देता है तो बस रुकती है और लड़का उस बस में चढ़ जाता है। तो लड़का जब बस में चढ़ता है तुरंत जो है बस चल देती है, यानी बस क्या हुई, चल दी। और जब बस चल दी तो अभी लड़का संभल भी नहीं पाया था, पकड़ा भी नहीं था, जो चढ़ा त्यों चढ़, जो बस चली तो तुरंत जो है लड़का जो है लड़की के ऊपर, यानी लड़की बैठी हुई थी, लड़की के ऊपर क्या हो जाता है, गिर जाता है। तो जब लड़की के ऊपर गिर जाता है तो लड़की कहती है जानवर हो क्या, देखते नहीं हो। लड़की कहती है जानवर हो क्या, देखते नहीं हो। तो लड़का कहता है जान तो तुम हो, वर तो मैं हूं। यानी यह क्या करता है, जिस रूप में यह बोलती है उस रूप में या उस अर्थ में न लेकर उसका क्या करती है, अन्वार्थ ले लेती है, यानी अन्य कोई अर्थ ले लेती है, तो वहां पर क्या हो जाते हैं, वक्रोक्ति अलंकार हो जाते हैं। ऐसा अनजाने में नहीं होता है, यानी ये आपके वक्रोक्ति अलंकार हो जाते हैं। तो जो भी उदाहरण ऐसे होंगे उसमें ऐसा किया जाएगा। अब यहां पर कभी-कभी ऐसा होता है कि ये वक्रोक्ति अलंकार में जैसे लाटानुप्रास जो होता है वो सीधा सीधा लाटानुप्रास का भी आ जाता है, कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है। तो उसमें बहुत ज्यादा संकोच या दिक्कत करने की बात नहीं है कि कैसे हम समझेंगे। इसका एक समझने का और तरीका है, कहीं-कहीं किसी-किसी अलंकार में आपको पूरे अलंकार पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती है, आपको कुछ उसके पेट शब्द हैं, उस पेट चिन्ह हैं, हैं अगर उसको लग जाता है तो समझिएगा क्या हो जाते हैं कि यह फला अलंकार हो जाएगा, कहीं पर है जैसे उपमा में लग जाएगा, उत्प्रेक्षा में लग जाएगा, भ्रांतिमान में भी कुछ आ जाएगा आपको, और अतिशयोक्ति में भी आ जाएगा। तमाम ऐसे अलंकार हैं कि जिसमें क्या है कुछ न कुछ लग जाते हैं, और लगने के बाद जो है आप केवल उसी की वर्ड को जानिए, की पॉइंट को जानिए, तो आप पूरे के पूरे अलंकार निकाल देते हैं। उसी में एक ऐसा चिन्ह है, यानी इसके अतिरिक्त वक्रोक्ति अलंकार के बाद भी एक ऐसा अलंकार है जिसमें चिन्हों के माध्यम से, चिन्ह का मतलब होता है कि जैसे वक्रोक्ति अलंकार में क्या आ जाए, अगर प्रश्नवाचक चिन्ह आ जाते हैं तो आप जो है ये बता देंगे कि ये लाटानुप्रास, सॉरी ये वक्रोक्ति अलंकार है, ठीक है। यानी अगर किसी काव्य में अगर आपको दिया है और उसमें वक्रोक्ति अलंकार ऑप्शन में है और ये प्रश्नवाचक चिन्ह उसमें लगा हुआ है, तो आप समझिएगा कि ये वक्रोक्ति अलंकार है। ऐसे ही विप्सा अलंकार होते हैं, ऐसे ही रूपक अलंकार होते हैं। तो कुछ आपको ऐसे होते हैं कि जो आपको बता देते हैं कि यह कौन सा अलंकार है, यह फला अलंकार है। उस पर हम डिटेल चर्चा करेंगे, आगे भी चर्चा करेंगे, उस पर बात किया जाएगा। यहां पर जो बात हो रही है कि वक्रोक्ति अलंकार की, तो कभी-कभी लाटानुप्रास से आपको दिक्कत हो जाती है, यानी इस अलंकार को लेकर के। तो आइए थोड़ा सा एक लाटानुप्रास का ही देख लिया जाए कि कोई उदाहरण देख लिया जाए कि जो लाटा अनुप्रास की तरह ही है लेकिन लाटानुप्रास नहीं है, वक्रोक्ति अलंकार है। क्या है? आए हूं मधुमास की प्रियतम अइहे नाही। कह रहे हैं आए हूं मधुमास, आए हूं मधुमास कि प्रियतम अइहे नाही, कि प्रियतम अइहे नाही। अगर ऐसा लिखा गया है, दूसरी पंक्ति कह रही है, दूसरी पंक्ति सेम यही लाइन बोल दी रही है, कह रही है आए हूं, आए हूं मधुमास आए हूं मधुमास के प्रियतम के प्रियतम अइहे नाही, अइहे नाही। ठीक, देखिए दूसरी पंक्ति में क्या, आपको ऐसा नहीं है कि मैं अपने तरीके से नहीं लगा रहा हूं, आपको ऐसा अन्य भी जो भी उदाहरण मिलेंगे आपको मिल जाएंगे। कह रहे हैं आए हो मधुमास के प्रियतम अइहे नाही। ऊपर की जो पंक्ति कह रही है कि मधुमास का समय, एक सखी अपनी दूसरी सखी से कह रही है, एक सखी अपनी दूसरी सखी से कह रही है, क्या कह रही है? आए हूं मधुमास के प्रियतम अइहे नाही। आए हूं मधुमास यानी मधुमास का समय आ गया है और मेरे प्रियतम नहीं आएंगे। मधुमास मतलब होता है वसंत, यानी वसंत का समय आ गया है और मेरे प्रियतम आएंगे नहीं। सीधी सीधी शब्दों में वह अपने सखी से कह रही है कि इस बार वसंत के समय में मेरे पति मेरे प्यारे आएंगे नहीं। तो दूसरी जो सखी है वो कह रही है, यानी आए हूं मधुमास के प्रीतम आई है नहीं, यानी मधुमास का समय आए। यहां देखिए प्रश्नवाचक चिन्हों का प्रयोग है, इसीलिए ऐसा हो रहा है, काकवक्रोक्ति का हो जा रहा है। यानी कह रहे हैं आए हूं मधुमास, यानी मधुमास का समय आए, यानी वसंत का समय आए और तुम्हारे प्रियतम न आवे, ऐसा हो ही नहीं सकता है। यानी यहां पर यह कह रही है कि मधुमास का समय आ रहा है और मेरे प्रियतम आएंगे नहीं, और ये कह रही है कि हां हां मैं जानती हूं कि मधुमास का समय आए और तुम्हारे प्रियतम न आए, ऐसा हो ही नहीं सकता है। तो ये जो है जिस रूप में कह रही है उस रूप में न लेकर के यह क्या कर रही है, उसका दूसरा अर्थ निकाल करके उसको बता रही है। तो यहां पर क्या है, वक्रोक्ति, यानी वक्र की उक्ति, यानी जो वचन है उसमें क्या कर रही है, टेढ़ापन उसको बदल दे रही है और बदल करके उस प्रस्तुतिकरण पुनः हो जा रहा है। तो इसलिए यहां पर क्या हो जाएंगे, वक्रोक्ति अलंकार हो जाएंगे। चलिए आगे चलते हैं, अगले उदाहरण पर चलते हैं। एक आध उदाहरण और देख लिए जाते हैं। कह रहे हैं एक कबूतर देख हाथ में पूछा कहां अपर है। एक कबूतर, बड़ा ही यह प्रसिद्ध रचना है गुरबख्श सिंह की। एक कबूतर देख हाथ में, देख हाथ में पूछा कहां अपर है, पूछा कहां अपर है। एक कबूतर देख हाथ में पूछा कहां अपर है, अपर है। उसने कहा अपर कैसा, उसने कहा, उसने कहा अपर कैसा, अपर कैसा, वह उड़ गया सपर है, वह उड़ गया शपर है। ठीक है, यहां पर देखिए कह रहे हैं, यहां पर भी प्रश्नवाचक चिन्हों का प्रयोग हो गया है। तो थोड़ा सा अगर कभी ऐसा आता है तो इन चिन्हों को भी ध्यान दिया करिएगा कि अगर थोड़े से नहीं निकल पाते हैं तो कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि आते हुए प्रश्न आपको समझ में नहीं आता है, चूंकि ये ध्यान नहीं दिए रहते हैं। एक कबूतर देख हाथ में पूछा कहां अपर है। एक कबूतर यानी गुरबख्श सिंह की यह रचना है और नूरजहां के संदर्भ में है। नूरजहां, जहांगीर जो है चित्रकारी में बड़ा ही, जहांगीर का काल चित्रकार चित्रकला का स्वर्ण काल माना जाता है। तो जहांगीर चित्रकारी में यानी चित्रकला में बहुत ही स्वयं पारखी था और स्वयं ही बहुत उत्कर्ष की अवस्था उसके समय गई है चित्रकला की। तो कभी अगर पूछा जाए चित्रकला का स्वर्ण काल किस काल को कहा जाता है तो जहांगीर का काल बताइएगा। और वह बहुत ही पारखी था। अगर कहता है कि चेहरा कोई और बनावे, हाथ कोई और बनावे, शरीर कोई और बनावे, हर एक अंगों को अलग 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 चित्रकार बनावे, तभी भी मैं बता दूंगा कि कौन सा अंग कौन सा चित्रकार बनाया हुआ है, यानी स्वयं ये प्रवीणता को दर्शा रहा है। तो ये चित्रकला की बात हो रही है। तो वहां पर जो है वो दो कबूतर पाले हुए हैं। तो दो कबूतर पाले और नूरजहां के हाथ में वह एक ही कबूतर देखता है। तो देखता है जब एक कबूतर, तो देख एक कबूतर देख हाथ में पूछा कहां अपर है, यानी एक कबूतर देख करके हाथ में पूछा कहां अपर है। अपर मतलब होता है दूसरा, अपर मतलब क्या होता है दूसरा। पूछता है दूसरा कहां है, यानी एक ही कबूतर जब देखता है तो पूछता है दूसरा कहां है। तो नूरजहां जो है इसको घुमा देती है, यानी वक्रोक्ति यहीं पर हो रहा है। नूरजहां इसको दूसरे रूप में लेकर के कैसे कहती है, उसने कहा अपर कैसा है। नूरजहां ने कहा अपर कैसा, अपर मतलब होता है अ पर, अ मतलब नहीं, पर मतलब होता है पंख, यानी पंख नहीं कैसा। ये कह रही है अपर कैसा, यानी यह यह समझ करके कह रही है कि यह अपर यानी इसके पास, ये कह रहा है अपर कहां, ये कह रहा है दूसरा कहां है जहांगीर, ये कह रही है अपर कैसा यानी बिना पंख वाला कैसा, यानी इसके पास बिना पंख वाला, ये कह रहा है कि बिना पंख वाला कैसा, और इसको भी क्या कर देती है, उड़ा देती है और कहती है अपर कैसा वह उड़ गया सपर है, देखो यह उड़ गया है, और इसको भी क्या करती है, उड़ा देती है और कहती है देखो इसके पास सौ पर, यानी यहां पर क्या है, सौ पर हैं, यानी पंख साथ में हैं। उसने कहा अपर कैसा वह उड़ गया सपर है, यानी इसके बाद भी इसके पास भी क्या है, सौ पर है, यानी पंख हैं। तो कुछ ऐसा भी होता है कि जिस रूप में को तुम घनश्याम, को तुम घनश्याम नाम है मेरो, कित वर्षो कित जाओ, ऐसा राधा कृष्ण के संदर्भ में ऐसे बड़ी लंबी वार्ता वार्ता होती है। तो ऐसा है कि भिन्न भिन्न रूपों में, भिन्न भिन्न अर्थों में, यानी यहां पर क्या होते हैं, इसको व्यक्त किए जाते हैं। एक उदाहरण और आपको मैं छोटा सा बता देता हूं, हास्य रूप में ही है, ऐसा इसको समझिएगा। एक जो है लड़की है और एक लड़का है, तो लड़की को देख करके लड़का हमेशा मुस्कुराता है। जब भी उसको देखता है तब भी वो क्या कहता है, मुस्कुराता है। देखिए, चूंकि अलंकार ऐसे टॉपिक हैं, रस ऐसे टॉपिक हैं, मुझे लगता है कि काव्य विचारधाराएं जो हैं वो काव्य विचारधाराएं थोड़ी सी लिखी गई हैं, इसमें कुछ ऐसे आएंगे, रस में नायक नायिका हमेशा आते हैं, उससे थोड़ा सा बच करके, यानी उसमें रूप में न जा करके आपको समझाने का प्रयास होता है कि आपको समझ में भी आ जाए और आपके क्वेश्चंस भी हो जाएं, और बहुत ज़्यादा स्तर को ध्यान में रखते हुए अच्छा नहीं लगता है कि बार-बार उसका प्रयोग, जहां-जहां कहीं लगता है कि ये आना है और इसको बताना है तो इस संदर्भ में बात हम कर लेते हैं, या जहां कहीं लगता है समझाना है तो मैं बात ऐसा कर लेता हूं। तो एक लड़का जो है वह एक लड़की को देख करके हमेशा मुस्कुराता है, तो जब भी देखता है तभी भी वो मुस्कुराता है। तो कवि ने कहा हम मुस्कुराते हैं, यानी हम मुस्कुराते हैं तो वे समझते हैं हंसने की आदत है हमें। हम मुस्कुरा रहे हैं, लड़का कह रहा है हम मुस्कुरा रहे हैं, तो ये समझ रही है कि हंसने की आदत है, यानी जब भी लड़का मुस्कुराता है तो लड़की ये समझती है कि ये हमेशा जो है यह दांत चिहरता रहता है, हमेशा इसका मुख जो है खुला रहता है।
तो ये कह रहा है, हम उसको देखकर मुस्कुरा रहे हैं और हमेशा क्या कर रही है, ये समझ रही है कि हमेशा हमारा मुख क्या है, खुला हुआ है, यानी कभी हम बंद रखते ही नहीं, ऐसे ही परमानेंट रहते हैं। हम मुस्कुराते हैं तो वे समझते हैं कि हंसने की आदत है हमें, वे ये नहीं समझते, यानी वह यह नहीं समझती है, यही अदा है उनसे दिल लगाने की। पगली ये नहीं समझ रही है कि यही मेरी अदा है दिल लगाने की। तो जिस रूप में यह कहा जाए उस रूप में न समझा जाए, बल्कि उसका कोई अन्य अर्थ लिया जाता है, अन्य अर्थ लिया जाता है और अन्य अर्थ लेकर के उसका प्रस्तुतिकरण होता है, तो वहां पर वक्रोक्ति अलंकार हो जाते हैं। ठीक है, यानी ये रहा है आपका अलंकार, यानी वक्रोक्ति अलंकार तक रहा। अब हमारा जो मुलाकात होगा वह पुनः अगले अलंकार में होगा और विस्तृत तरीके से अभी और भी बातें होंगी। ऐसा नहीं है कि अभी केवल इतना ही है, अभी शब्द अलंकार में भी और पढ़ाना है। और अर्थ अलंकार तो अलंकारों का जखीरा है, ये कह लीजिए, वहां पर तो अलंकार भरे भरे पड़े हुए हैं। और आपको जहां से क्वेश्चंस प्रश्न यानी प्रश्न पूछे जाने वाले हैं वहां वहां तक उन उन अलंकारों पर बात किया जाएगा। अभी भी आप लोगों को ये सूचना मैं दे दूं, वैसे सूचना बैच में जाती होगी आप लोगों को, लेकिन फिर भी जो हमारा नैतिक दायित्व है उसका हम निर्वहन कर देते हैं। यानी आप लोगों को सूचना ये दे दूं कि यह जो बैच है, जो रैंकर एसआई का बैच है, यह बैच आप ये जानिए कि यह 7 अगस्त से कंटिन्यू चलेगा, यानी 7 अगस्त से आपकी क्लासेस डेली चलेंगे, कंटिन्यू में लाइव चलेंगे। इसके पहले आप अगर एडमिशन लेना चाहते हैं, आपको अच्छा लगता है, तो आप निश्चित तौर पर इसमें एडमिशन लीजिए, क्योंकि ये रैंकर्स एसआई की एक हम लोगों ने पूरी योजना बनाई है कि रैंकर्स बच्चों को देना है और इसके अनुरूप ही हम लोग भी मेहनत कर रहे हैं, आप लोगों को भी मेहनत कराने की क्षमता रखते हैं। तो अब निश्चित तौर पे अपने व्हाट्सएप से इस नंबर पर आप सेंड करिए, क्या लिख करके, ENTRY RSI लिख करके सेंड करिए। हमारी टेक्निकल टीम आपसे संपर्क करेगी और इसके बारे में आपको जानकारी देगी कि कैसे एडमिशन की प्रक्रिया है, कितनी फी है, क्या है, सारी चीजें आपको उपलब्ध होंगी और आप उसको जान करके आप एडमिशन लीजिए। और यहाँ पर कुछ नंबर चल रहे हैं, कुछ नंबर हैं, उस नंबर पे अगर नहीं होता है, नहीं ऐसा जवाब आता है कुछ है, तो इस पर आप फोन करके भी संपर्क कर सकते हैं। यानी तब तक के लिए आप लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं और धन्यवाद। जय हिंद।